नमस्कार दोस्तों, GRS टेक्निकल में आपका स्वागत है। आज दिनांक 11 अक्टूबर का बिल्कुल ताज़ा ताज़ा करंट अफेयर्स आपके लिए मैं लेकर आ गया हूं। तो चलिए दोस्तों देखा जाए। पहला प्रश्न है कि पाकिस्तान ने 8 अक्टूबर 2018 को कौन से मिसाइल का सफल परीक्षण किया, उसका क्या नाम है? तो दोस्तों उसका नाम गौरी है। यह मिसाइल तीन एक हज़ार तीन सौ किलोमीटर की दूरी मारक क्षमता रखता है और साथ ही साथ दोनों पारंपरिक और परमाणु हथियार ले जाने में सक्षम है। इससे पहले अप्रैल में बाबर मिसाइल पाकिस्तान ने लॉन्च किया था, उसका मारक क्षमता 700 था किलोमीटर। एसबीआई किन कंपनियों का सहायता करेगा? तो एनबीएफसी गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों का सहायता करेगा। विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाएगा? ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस तो 10 अक्टूबर को मनाया जाएगा। इसका पूरा विवरण दे देता हूं मैं। विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस 2018 का विषय क्या है, ऐसा प्रश्न आएगा तो देखिए उसका जो विषय है वो है बदलती दुनिया में युवा लोग और मानसिक स्वास्थ्य। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस सुप्रसिद्ध मलयालम कवि का निधन हो गया? तो एम एन पल्लूर का निधन हो गया 9 अक्टूबर 2018 को। केरल साहित्य अकादमी पुरस्कार से ये नवाजित हो चुके हैं उन्नीस सौ तिरासी में कलाई कलम बुक के लिए जो लिखे थे इन्होंने। और 2013 में उनकी अपनी आत्मकथा कथिय कथियलथवंत कथा कथियलवंत कथा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2013 में इन्हें मिला है। और भी प्रश्न है दोस्तों, तो चलिए देखा जाए। अगला प्रश्न है दोस्तों, सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट किस देश का है? तो जापान का है। ये 190 गंतव्यों से यात्रा कर सकते हैं यहाँ के लोग। और सिंगापुर 189 और सबसे शक्तिशाली देश जी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जापान है एकदम सबसे नंबर वन पे, सेकंड पे है सिंगापुर और थर्ड में है जर्मनी, दक्षिण कोरिया और फ्रांस। तो सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट किस देश का है? तो जापान का। भारत विश्व असमानता सूचकांक में किस स्थान पर है? तो 147। तो नौ अक्टूबर, अगला प्रश्न है, 9 अक्टूबर दो हज़ार अठारह को युवा Olympic 10 metre air pistol shooting में कौन सा देश स्वर्ण पदक जीता? तो देश तो है हमारा प्यारा भारत, और यहाँ पर जीत चुकी हैं मनु भाकर, और ये भारत में पहली स्वर्ण पदक विजेताधारी भी बन चुकी हैं। भारतीय वायुसेना द्वारा कौन सा ऐप शुरू किया गया है? तो मेडवॉच इंडियन एयरफोर्स द्वारा शुरू किया गया है मेडवॉच। 2022 में अगला प्रश्न है, 2022 में युवा ओलंपिक की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो सेनेगल अफ्रीकी देश है, वहाँ पर आयोजित होगा। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने महालेखाकारों के सम्मेलन का उद्घाटन किया, वो कहाँ किया? तो नई दिल्ली में। आईएनएस राणा कहाँ आयोजित होने वाली अंतर्राष्ट्रीय बेड़ा समीक्षा आईएफआर में भाग लेगा? तो दक्षिण कोरिया। ऑनलाइन आश्वासन निगरानी प्रणाली की शिलान्यास किसके द्वारा किया गया? तो ऑनलाइन आश्वासन निगरानी बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑनलाइन आश्वासन निगरानी तो विजय गोयल ने किया है। पाकिस्तान में आईएसआई के नए महानिदेशक कौन है? तो lieutenant general Asim Munir. BPCL जैव ईंधन संयंत्र किस राज्य में स्थापित करेगा? तो ओडिशा। तो बस दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। हंसते मुस्कुराते पढ़ते रहिए और देश को आगे बढ़ाते रहिए। इसी के साथ लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें। जय हिंद, वंदे मातरम। अपना प्यारा चैनल GRS Technical देखना ना भूलें।